आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसके अंदर wallpaper सेट कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों को ये ऐप डाउनलोड कर लेना है और इसके अंदर आप लोगों को बाय डिफ़ॉल्ट ब्लूटूथ ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर ऑटोमेटिक पहले से ही ब्लूटूथ ऑन रहता है। जब आप ऐप डाउनलोड कर लोगे तो आप उसे ओपन करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। आपको बीच में जाना है, यहाँ पर आप लोगों को डायल सेटिंग दिखेगी और यहाँ पर आप लोगों को तरह तरह के डिफरेंट डिफरेंट डायल्स देखने को मिलेंगे, जिस पे भी आप क्लिक कर दोगे आपका डायल वैसा ही हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मैं आप लोगों को कुछ डायल्स लगा कर दिखाता हूँ। जैसे कि ये वॉच है और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कैसे आप डिफरेंट डिफरेंट डायल्स, देखिए ये ये वाला मैंने अप्लाई करा और देखिए हो भी गया। तो ऐसे ऐसे करके आप डिफरेंट चूज़ कर सकते हो, बट आपको एंड में जाना है, वहाँ से आप अपनी मर्ज़ी का आप अपनी फ़ोटो वगैरह लगा सकते हो। एंड में जब आप यहाँ पे जाओगे तो आपको बहुत सारे अलग अलग डिफरेंट वॉच वॉच फेसेस देखने को मिलेंगे, बट आप लोगों को बैक चले जाना है और यहाँ पर आप लोगों को सेकंड ऑप्शन पे जाना है और एडिट पे चल क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे ना, यहाँ पे देखो, यहाँ पे यहाँ पे चूज़ फ़ोटो फ्रॉम गैलरी, तो यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन की गैलरी की फ़ोटोज़ आ जाएंगी। सिंपली आपको क्लिक कर देना है ऐसे और आप सिलेक्ट करके क्रॉप करके यहाँ से कर दीजिए सेव। ऊपर देखिए, ऊपर से आप उसे सेव भी कर सकते हो। यहाँ पर अब आपका वॉच जो होगा वो अपडेट होने लगेगा। ये देखिए, यहाँ से ये अपडेट होने लगा और धीरे धीरे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अपडेट होने के बाद यहाँ पर आपका wallpaper सेट होकर आप लोगों के सामने आ जाएगा एक दो सेकंड के बाद।